नमस्ते किसान बंधु, अभी हम देखने वाले हैं कि ठंड के मौसम में केले की किस तरह से हमने परवरिश करना चाहिए और केले के खेती को ठंड से हमको कैसे बचाना चाहिए। आप सभी किसान भाई जानते हैं, हम दिसंबर महीने में है, दिसंबर के एंड में तापमान बहुत डाउन होता है और जनवरी में भी तापमान बहुत ज़्यादा कम हो जाता है और इसी से हमारे केले के बगीचों का नुकसान होता है। आप सब यूपी के हमारे किसान भाई, उत्तराखंड के किसान भाई, गुजरात के किसान भाई, एमपी के किसान भाई, ओडिशा के किसान भाई, बिहार के किसान भाई, सब किसान भाई जानते हैं कि ठंड में हमारा किस प्रकार से नुकसान होता है। तो क्या हम ये सोचना बहुत ज़रूरी है कि हम ठंड में केले को कैसे बचाएँ। तो जो हमारे मन में कुछ गलत फहमियाँ होती है, कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग होता है, वो पहले आपको समझ लेना चाहिए कि किस प्रकार का मिसअंडरस्टैंडिंग आपके मन में होता है। पहली बात तो ये होती है कि आपको ये लगता है कि इतनी ठंड है, हम केले को पानी क्यों दें, पानी की ज़रूरत नहीं है। तो ये बात नहीं है। यदि आप केले को इरिगेशन नहीं दे रहे, ड्रिप इरिगेशन नहीं चला रहे, तो केले की जड़ों की कक्षा का तापमान और ज़्यादा कम हो रहा है, केले को और ज़्यादा ठंड का प्रकोप हो रहा है और जड़ों की कक्षा में ठंडी निर्माण हो रही है, वार्मनेस निर्माण नहीं हो रहा है। और इसलिए विंटर में भी ज़्यादा पानी नहीं, लेकिन जड़ों की कक्षा में वापसा स्थिति मेंटेन रहे और जड़ों में वार्मनेस निर्माण रहे, इसके लिए हमको पानी देना जरूरी है। तीसरी बात यह है कि यदि आप विंटर में केले को पानी नहीं दे रहे हो तो क्या होगा? विंटर में आप पानी नहीं दे रहे, लेकिन विंटर में यदि आप इरिगेशन नहीं कर रहे और आपने खाद छोड़ा है, खाद डाला है, तो वो सोल्यूबल कैसे होगा? और इसलिए आपके मन में और एक शंका है कि ठंड में यदि हम खाद देते हैं तो पौधा खाद नहीं लेता है, ठंड में पौधे को खाद देना नहीं चाहिए। ये भी गलत है, क्योंकि ठंड में पौधा खाद जरूर लेता है। सुबह का तापमान भले ही पाँच डिग्री हो, चार डिग्री हो, छः डिग्री हो, सात डिग्री हो, लेकिन दोपहर का तापमान कितना है? दोपहर का तापमान यदि 16 डिग्री है, 17 डिग्री है, 20 डिग्री है, तो हमको उसको पौधे को खाद की उपलब्धता है। और इसीलिए बहुत सारे हमारे किसान बंधु इस प्रकार से विंटर में केले को फर्टिगेशन भी नहीं करते हैं और इसी के कारण केला बहुत ज़्यादा विंटर में खराब होता है। यदि हम महाराजगंज की बात करें, गोरखपुर की करें, बाराबंकी की करें, बहराइच की करें, कौशाम्बी है, इलाहाबाद है, लखीमपुर खीरी है, और पूर्णिया है, कटिहार है, समस्तीपुर है, हाजीपुर है, ये जो सारा ठंड वाला इलाका है, रामपुर है, ये जो ठंड वाला इलाका है, इस इलाके में बहुत सारे हमारे किसान बंधु ठंड में कोई फर्टिगेशन नहीं करते, कोई खाद नहीं देते। ठंड में बहुत सारे किसानों के पास यूपी और बिहार में ड्रिप इरिगेशन भी नहीं है, तो कैसे आप ठंड का व्यवस्थापन करोगे, ये भी समस्या है। और इसलिए मैं एक बात आपको ज़रूर कहना चाहता हूँ कि पौधे को न्यूट्रिएंट की ज़रूरत ठंड में भी है, और ठंड में यदि आप उसको न्यूट्रिशन करेंगे तो आपके बगीचे का नुकसान नहीं होगा। जो आज पौधा पूरा ठंड से रुक जाता है, पत्ता छोटा निकलता है, कई बार पत्ते जल जाते हैं, चरका, उसको चरका कहा जाता है। इट इज़ नॉट डिजीज, ये बीमारी नहीं है, लेकिन ये ठंड के कारण, लोअर टेम्परेचर के कारण सडन पत्ते पीले गिर के और उसका पूरा पत्ता जल जाता है, इसको चरका कहा जाता है। सिगाटोका लीफ स्पॉट से जो पत्ता जलता है उसको करपा कहा जाता है। ये डिफरेंस भी आपको ध्यान में लेना जरूरी है। जब सिगाटोका से पत्ता जलता है तो उसके ऊपर पहले सिगाटोका के स्पॉट आते हैं, फंगस के स्पॉट आते हैं, वो स्पॉट एक साथ आते हैं और बाद में पत्ता जलता है। लेकिन विंटर इंजुरी में पत्ता पीला गिरता है और सीधा वो करप जाता है, जल जाता है। और इसलिए हमको नुकसान ना हो इसके लिए विंटर में हमें ये बातों का ख्याल रखना है। जैसे कि आप ठंड है, आप हाथ से खाद डाल रहे हैं, आपने खाद डाल दिया है, पौधा अभी महीना भर लेगा ऐसा आप सोचते हैं, ऐसे नहीं हो सकता। जब 16 डिग्री के नीचे तापमान चला जाता है तो पोटैश की सोल्यूबिलिटी नहीं है, और पोटैश विंटर से झगड़ने के लिए बहुत ज़रूरी है। तो आप महीने में एक बार खाद डालोगे तो विंटर में आपका बगीचा अच्छा नहीं रह सकता। और इसीलिए आपको हर चौथे दिन पौधे को विंटर में भी नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम, मैग्नीशियम ये देना बहुत ज़रूरी है। यदि हम हमारे बुरहानपुर के निमंदड़, खकनार, फोपनार, कानापुर, मांजरोद, टेम्बी इस एरिया को यदि आप देखते हैं तो आज से पाँच साल पहले वहाँ पूरा पत्ते जल जाते थे। हमारे वहाँ के किसान भाई है, विपुल भाई है, कानापुर के राजू भाई है, अनिल भाई चौधरी है, किशोर भाई चौधरी है, ये सारे किसान बंधु हमें बताते थे कि सर हमारा पौधा, विजय गुप्ता है, हमारा पौधा पाँच फीट का तीन फीट हो गया। तो एक ज़माना था कि वहाँ इतने ज़बरदस्त पत्ते विंटर इंजुरी से, चिलिंग इंजुरी से जलते थे। लेकिन सारे किसान बंधु हमारे जैन टिश्यू कल्चर पे आए, ड्रिप पे आए, फर्टिगेशन पे आए, कुछ हद तक राहत मिली। लास्ट पाँच साल से हम निमंदड़ में काम कर रहे हैं और आज हमारे किसान बंधु काफ़ी अच्छी तरह से विंटर का मैनेजमेंट कर रहे हैं। लेकिन आज भी पूरी तरह से उनका विंटर चिलिंग इंजुरी से वो नहीं बचे हैं। और इसलिए हमको दो तीन चीज़ें ध्यान में रखनी है कि पौधे को विंटर में न्यूट्रिशन की ज़रूरत है। हमें कम से कम उसको पाँच से छः किलो यूरिया, साढ़े छः से सात किलो पोटाश, एक किलो मैग्नीशियम सल्फेट, आधा किलो फास्फोरिक एसिड या एक किलो बारह एक्सेस ज़ीरो, इस प्रकार से हर चौथे दिन ड्रिप से देंगे, सोल्यूबल फॉर्म में देंगे। घुलनशील हमारा खाद रहेगा, जड़ों की कक्षा में जाएगा, घुलाने की जरूरत नहीं, पहले से घुलाए। दोपहर का टेम्परेचर 15 डिग्री, 16 डिग्री, 20 डिग्री होगा, दोपहर में पौधे को न्यूट्रिशन की उपलब्धता होगी, उसका अपटेक होगा और पौधा विंटर से बचेगा, चिलिंग इंजुरी से बचेगा। इसलिए ये काम करना हमको जरूरी है। दूसरी बात है, वातावरण ठंडा है, बाहर ठंड की लहर है, अंदर बगीचे के अंदर वार्मनेस है, क्योंकि पौधे का श्वासोश्वास चल रहा है, फोटोसिंथेसिस चल रहा है, ह्यूमिडिटी निर्माण हो रही है, तो टेम्परेचर डाउन नहीं हो रहा है। लेकिन ठंड, ठंडी हवा अंदर आती है, वार्म हवा बाहर जाती है। बगीचे के चारों तरफ से हमको नेट लगाना जरूरी है, गजराज घास लगाना जरूरी है या शेवरी लगाना जरूरी है, ताकि हम बगीचे के अंदर का जो तापमान है उसको मेंटेन रखेंगे। तीसरी बात, हमको जिस एरिया में ठंड का प्रकोप ज़्यादा है उस एरिया में हमको मल्चिंग के ऊपर केला लगाना है। जब रेस बेड किया है, दो लैटरल आपने डाली है, उसके ऊपर मल्चिंग डाला है, दोनों तरफ से लैटरल है, दोनों तरफ की जड़ें कार्यक्षम है और उसके ऊपर मल्चिंग है, तो जड़ों की कक्षा में वार्मनेस निर्माण होता है और उससे पौधे को न्यूट्रिशन और पानी की उपलब्धता बढ़ती है, ठंड से पौधा बचता है। तीसरी बात, जो बगीचे छोटे हैं उन बगीचों के ऊपर आप फोलियर फीडिंग कर सकते हैं, जैसे कि हम निमंदड़ में कर रहे हैं, और फोलियर फीडिंग से पत्ते को हम फीडिंग देके विंटर से बचा सकते हैं। तीसरा काम, जो बंच अभी हार्वेस्ट मतलब फ्लावरिंग हुआ है, बंच डेवलपमेंट के स्टेज में है, टेम्परेचर सात डिग्री के नीचे चला जा रहा है, दस डिग्री के नीचे चला जा रहा है, तो पत-, जो बंच का जो फिंगर है, उस केले की जो ऊपर की लेयर है, क्यूटिकल लेयर है, उसके अंदर की जो पेशियाँ होती है, शाखाएं, अ, अ, होती है, उसके अंदर ब्राउनिंग हो जाता है। मतलब पेशिया जो सेल्स है वो बस्ट होती है, उसको चिलिंग इंजुरी कहा जाता है। और जो वो केला जब हम पकाते हैं तो उसको चॉकलेटी येलो कलर आता है, गोल्डन येलो कलर नहीं आता। इसके लिए ये जो स्कर्टिंग बैग आप देख रहे हैं, आपको स्कर्टिंग बैग बंच के ऊपर लगानी है, ऊपर से उसको बांधना है, नीचे से भी उसको बांधना है, ताकि बंच में वार्मनेस रहे।
मल्चिंग और skirting bag, irrigation and fertigation, ये यदि हम विंटर में करते हैं तो बंच के ऊपर के चिलिंग को भी काफ़ी हद तक हम कंट्रोल कर सकते हैं। जो एरिया थोड़ा वाम है, हमारे यावल में सातोद है, कोड़वद है, वडरी है, ये जो विलेजेस है, यहाँ चिलिंग इंजुरी नहीं होती है। आनंदपुर कड़प्पा है, चिलिंग इंजुरी नहीं होती है। और इसलिए चिलिंग से बंच को कैसे बचाए, ये भी आपको ध्यान में लेना बहुत ज़रूरी है। और तीसरी और आखिरी बात है, इसके अलावा यदि हम नॉर्थ इंडिया की बात करते हैं, यदि हम यूपी की बात करते हैं, हरियाणा की बात करते हैं, पंजाब की बात करते हैं, उत्तराखंड की बात करते हैं, तो हमारे लिए एक अलग मॉडल है। और वो मॉडल ये है कि हमको प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन में केले की खेती करना है। यहाँ जैन हिल्स के कृषि महोत्सव में आप सारे किसान बंधु आइए और आप देखिए कि यहाँ पे प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन में केले की खेती हो रही। जब ऊपर से नेट और पॉली हाउस है तो केले के अंदर का जो तापमान है वो बाहर का तापमान भले ही पाँच डिग्री हो, लेकिन अंदर का तापमान 10 से 15 डिग्री रहेगा और उसके कारण हम केले को चिलिंग से बचाएंगे। और नॉर्थ इंडिया जैसे चिलिंग वाले एरिया में भी जहां बहुत ज़्यादा ठंड होती है, वहां भी हम केले की खेती कर सकते हैं। इस प्रकार से इस सारी व्यवस्था को यदि आप समझे, पानी आप सुबह के समय दे, पानी एवरी अल्टरनेट डे पानी सुबह आप दे रहे हैं, इरिगेशन ड्रिप इरिगेशन सुबह चला रहे, तो जड़ों की कक्षा में वाम पानी आप डाल रहे, उससे जड़ों की कक्षा में वामनेस बढ़ेगा, केले का चिलिंग इंजुरी से बचाव होगा। इस प्रकार की सारी योजनाएं, इस प्रकार की सारी प्रिकॉशंस विंटर इंजुरी से बचाने के लिए यदि आप करते हैं तो मुझे विश्वास है कि नॉर्थ इंडिया का भी, बुरहानपुर का भी, जलगांव का भी, सोलापुर का भी, नंदुरबार, नासिक का भी केला विंटर से बचेगा, गुजरात का केला विंटर से बचेगा, एमपी का केला विंटर से बचेगा। और विंटर में आप चोकिंग को रुका सकते हैं, थ्रोट चोकिंग को रुका सकते हैं, अपनी जो ग्रोथ स्टॉप हो रही है उसको बढ़ोतरी दे रहे हैं, पौधे के पत्ते जलने से उसको बचा सकते हैं, बगीचा पूरी तरह से पीला होके करप जाने से उसको बचा सकते हैं। और इसीलिए विंटर मैनेजमेंट केले की खेती में बहुत बहुत ज़रूरी बात है। कृपया आप इसको समझें और व्यवस्थापन करें। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।